बसपा नेता और पूर्व राज्यसभा सांसद सतीश चंद्र मिश्रा के नाती को स्कूल में पीटने का मामला सामने आया है। खबर सामने आ रही है कि इसको लेकर स्कूल टीचर पर रिपोर्ट भी दर्ज हो चुकी है। इस संबंध में Satish Mishra के दामाद और हाईकोर्ट अधिवक्ता परेश मिश्रा ने आरोप लगाया है कि उनका बेटा La Martinière बॉयज की कक्षा पांच में पढ़ता है। पीटी टीचर संगीता सहाय ने बेटे को बुरी तरह से पीटा है। इसके बाद उन्होंने गौतम पल्ली थाने में महिला शिक्षक के खिलाफ FIR भी दर्ज करा दी है। इस मामले में गोमती नगर निवासी परेश मिश्रा ने आगे ये भी बताया कि उन्होंने स्कूल की प्रिंसिपल से भी उस शिक्षिका की शिकायत की है। इसके साथ ही लेकिन टीचर पर कोई कार्रवाई नहीं की गई। तो दूसरी ओर उन्होंने ये भी बताया कि स्कूल प्रशासन ने भी इस संबंध में कोई भी कदम नहीं उठाया, क्योंकि वे पीटी टीचर और प्रधानाचार्य से भयभीत हैं। इसी के बाद उनको एक रिपोर्ट दर्ज करानी पड़ी। परेश मिश्रा ने शिकायत करते हुए कहा है कि मेरा 10 वर्षीय बेटा La Martiniere boys school Hazratganj Lucknow में कक्षा पांच में पढ़ता है। उसे टिफिन खाने को लेकर पीटी टीचर संगीता सहाय द्वारा बुरी तरह से मारा पीटा गया है, जिससे बच्चा डरा और सहमा हुआ है। वह अपनी मम्मी और दादी के सामने रो रहा है और स्कूल जाने से भी मना कर रहा है। परेश मिश्रा ने यह भी बताया कि मैं हाईकोर्ट में अधिवक्ता हूं। जब मैं कोर्ट में था तो घर से फोन पर यह सूचना मुझे मिली। इसके बाद बच्चे के स्कूल गया और प्रधानाचार्य से मिला तो उन्होंने कोई भी बात सुनने से इनकार कर दिया। परेश मिश्रा ने प्रधानाचार्य पर आरोप लगाया है कि उन्होंने शिकायत सुनने के बाद भी टीचर सहाय को बुलाया तक नहीं। साथ में प्रत्यक्ष रूप से ये भी कहा कि आपके बच्चे को आगे भी पढ़ना है। परेश मिश्रा ने मीडिया से बात करते हुए बताया कि उनके बच्चे ने बताया है कि टिफिन खाने को लेकर बच्चे की कक्षा में पढ़ने वाले छात्र ने शिक्षिका से शिकायत की थी। इसी बात को लेकर उनके बेटे के साथ ही क्लास के अन्य बच्चों को भी बुरी तरह से छड़ी और थप्पड़ों से मारा गया है। इसी के साथ ही पीटी टीचर ने चिल्लाकर बच्चों को चुप भी कराया और धमकी दी कि किसी को भी ये बात मत बताना। परेश ने आरोप लगाया कि इस मारपीट वाली घटना के बाद से बच्चे के मन, मस्तिष्क और साथ ही शारीरिक क्षति भी पहुंची है। वह बुरी तरह से डरा हुआ है और फिर से स्कूल जाने का मन नहीं बना पा रहा है। उसकी इस स्थिति से पूरा परिवार परेशान है। आपको बता दें कि शिकायत के मुताबिक बच्चा महिला टीचर की पिटाई के बाद काफी डरा सहमा है। आरोप है कि महिला टीचर ने थप्पड़ों और डंडों से मासूम की पिटाई की है। बच्चा इतना डर गया है कि अब वो स्कूल जाने से भी मना कर रहा है और गुमसुम रहने लगा है। पुलिस में दी गई शिकायत में यह भी दर्ज है कि आरोपी महिला टीचर ने अन्य छात्रों की भी पिटाई की है और आरोपी महिला टीचर का स्कूल में अच्छा प्रभाव है, इसीलिए प्रिंसिपल भी उसके खिलाफ कोई एक्शन नहीं लेना चाह रही है। फिलहाल इस मामले ने एक बार फिर स्कूलों में शिक्षकों द्वारा होने वाली मासूम छात्रों की पिटाई के मामले को चर्चा में ला दिया है। इस खबर में इतना ही। बाकी उत्तर प्रदेश की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए Bharat Express उत्तर प्रदेश। नमस्कार।